हाय गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं जो रिसेंटली वीवो ने एक्स सीरीज़ लॉन्च की है उसमें x50 pro के बारे में। तो क्या आपको ये हैंडसेट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, बजट फॉर वैल्यू है या नहीं। तो आज हम बात करेंगे जो इसका हाईलाइट है camera. तो कैमरे में क्या क्या फीचर्स हैं, कैसे उसकी फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं, हम आपको कुछ सैंपल देंगे जो कि लिए गए हैं Vivo X50 Pro के साथ। तो गाइस हम देख लेते हैं इसके कैमरे के सैंपल। ये यहाँ पे एक अच्छी डे लाइट फ़ोटो ली गई है जहाँ पे हम देख सकते हैं कि सैचुरेशंस को काफ़ी सही रखा गया है और काफ़ी डिटेल है पिक्चर्स में जो कि हमें देखने को मिल रही है। स्काई यहाँ पे नेचुरल कलर देखने को मिल रहे हैं। तो ये यहाँ पे एक नॉर्मल पिक्चर ली गई है जो कि नॉर्मल camera एंगल से ली गई है। इसको भी हम जूम करके भी देखेंगे कि हमारी जो पिक्चर की क्वालिटी है वो किस तरह से रहती है। तो इसी का हमने एक जूम पिक्चर लिया है तो वो कुछ इस तरह से दिख रहा है हमें यहाँ पे। तो फुल जो जूम है इसमें हमें मिलता है फिफ्टी एक्स, तो उस पर भी हम देखेंगे कि पिक्चर कैसी आ रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि फुल जूम के बाद भी पिक्चर की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी डिटेलिंग हमें देखने को मिल रही है पिक्चर में। ये एक नॉर्मल पिक्चर थी उसी की जो अभी हमने जूम करके पिक्चर्स को ली थी। और अब हम उसके बाद करेंगे नेक्स्ट सैंपल के बारे में बात, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी नेचुरल कलर्स को शो कर रहा है और स्काई कलर भी बिल्कुल नेचुरल लग रहा है। इसी को हम थोड़ा जूम करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जूम करने के बाद भी कैमरे की डिटेल काफ़ी अच्छी देखने को हमें मिलती है। तो आप भी देख सकते हैं ये कुछ सैंपल हैं। चलिए हम शुरू करते हैं आगे। सो गाइस अब हम बात करेंगे जो मेन हाईलाइट है वो है पोर्ट्रेट। तो आज के समय में पोर्ट्रेट पिक्चर लेना एक शौक सा बन गया है। तो पोर्ट्रेट के मामले में हम देख पा रहे हैं कि काफ़ी अच्छी डिटेल हमें देखने को मिलती है पिक्चर में। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो पोर्ट्रेट है वो भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। तो जो लोग पोर्ट्रेट mobile से फ़ोटोग्राफी करने के शौकीन हैं उनके लिए ये काफ़ी अच्छी बात है कि आपको देखने में मिलता है यहाँ पे पोर्ट्रेट में काफ़ी अच्छा व्यू। जैसा कि हमने अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि इसमें जो camera है वो जिम्बल सपोर्ट सिस्टम के साथ आता है, जहाँ पे आपकी जो वीडियो है वो शेकी नहीं बनेगी। चाहे हम रनिंग शॉट निकालें उसके बाद भी हमारी जो वीडियो है वो काफ़ी स्टेबल बनेगी। लेकिन वीडियो स्टेबल तो बनती है, उसके साथ अगर हम बात करें फोकस की, तो जहाँ पे हम रनिंग में अगर कोई शॉट निकाल रहे हैं तो वहाँ पे जो फोकस है वो कुछ अच्छा नहीं देखने को मिलता है। ये एक छोटी सी बात है, हो सकता है कि अपडेट के बाद ये सही हो जाए। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।